नमस्कार दोस्तों, क्राइन तक में आपका स्वागत है, आज बात करते हैं उडीसा मामले की हम तब को बता हैं उडीसा मामले को लेकर बवाल मचा पड़ा है एक आर्मी मैन और उनकी मंगेतर उन दोनों के साथ भरतपूर एक थाना है उडीसा में जहां पर उन्होंने आरूप लगा हैं कि उनके साथ बचसलूकी की गई सिर्फ बचसलूकी नहीं की गई उनके साथ मारपीट की गई, यौन उत्पीडन हुआ और उसके बाद अब इसमें कारवाई भी हुई है, लेकिन ये मामला बहुत संगीन है क्योंकि ये मामला अब हर जगा इस पर चर्चा हो रही है उडीसा के पूर्व सीएम ने इस पर ट्वीट भी किया है और ये कहा है इस पूरे मसले को लेकर कि इसकी जुडिशल इंक्वारी होनी चाहिए कई जगा मैं पढ़ रहा था इस ख़बर को लेकर आर्मी वर्सिस पुलिस भी लिखा गया है गटना पहले दोस्तों आपको बताये तो 15 सितंबर की बात है राग के एक बजे के आसपस खबग था ये बताते हैं कि रेस्ट्रोव है इनका भूवनेश्वर में जो कपल है और जो लेडी है सौरी उसने अपना रेस्ट्रोव बंद किया और कार में अपने मंगेतर के साथ थी वो ये बताते हैं कि कुछ लड़कों ने इनकी कार रोकी पहले इनके साथ हाथा पाई की करीबन 6-7 ये लड़के थे आप सोचे कि वो अपनी मंगेतर के साथ जा रही और इस तरह से उसके साथ बचसलूकी की गई वो बहुत ही डरी हुई थी उस समय डर के एकटम पुलिस स्टेशन पहुंचती है जो लेडी और इतना जादा तरस थी जब उसको मदद मांगी तो उससे बत्तमीजी करनी शुरू कर दी आप सोचे एक महिला कॉंस्टेबल महां बैठी थी वो रात के एक बज़े के आसपस थाने पहुंचती है बताती है कि उनके साथ यह हुआ दोनों बताते हैं अपनी आप भी थी ऑविसली जब समय मुझे लगता है कि उसमें पुलिस को थोड़ा सा सेंसिटिव होना चाहिए था और यह सोचना चाहिए था कि एक महिला और उसके मंगेतर के साथ अगर इस तरह से बतसलूकी हुई है तो पहले उनकी बात बहुत एक ठंडे दिमाग से सुननी चाहिए लेकिन ऐसा हुआ नहीं हुआ यह कि मेजर भी बहुत तेस तेस चला रहा था इस तरह के आरोप लगाए जा रहे और उसके बाद गुस्से में आकर कुछ पुलिस कर्मियों ने मेजर को पहले हवालात में बंद कर दिया आप सोचिए एक तो उसके साथ बतसलूकी हुई और उसके साथ यह धटना कि आर्मी ऑफिसर को इस तरह से कैसे बंद कर सकते हैं तो दो महिला पुलिस कर्मी आये उस लेडी के बाल पकड़े उसके साथ मार्पीट की यानि जो कंप्लेनेंट है जो लड़की बताने के लिए आई है कि उसके और उसके मंगेतर के साथ बतसलूकी हुई है उसके साथ य इसको बंध कर दिया याई इसका जो मंगेतर था वो एक लौक उप में बंद कर दिया ठाने में ये एक कमरे में बंध कर दी ये बताते है कुछ गंटों के बाद महांपर जो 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 चौकिं चार्ज तो जह वाहां का हैट था वू आया और उसने जो है बठसलूकी की छे एक कि आसपास उस समय सुभा हो गए थे और आप सोचे कि यौन उत्पीडन उसके साथ किया गया तमाम चीजे हुई और महिला बेहत डर गई उस समय चिलाने लगी और ये बात जब उसने बयान दिया बाद में पुलिस को तो ये बताया कि किस तरह से बद सलूकी की पुलिस वालो बद सलूकी जो उसके साथ बत सलूकी कियी जो बहर आई तो उसने तमाम बाते बताई रोते तमाम बते किस तरह से पुलिस कर्मिय उसके साथ बत सलूकी की जो वहाँ पर मौजूद थे जो पुलिस कर्मी जो महिला पुलिस कर्मी मौजूद थी उसने किस तरह से बतता में जी कि तमाम बाते उसने अपनी कंप्लेंट में बताई हैं अब इसको लेकर ऑविसली राजनिती भी बहुत ज़्यादा गर्मा आगी क्योंकि मामला बहुत सेंसिटिव हो गया और यह तमाम प्लेटफॉर्म्स पर यह मामला अब आ गया है इसको लेकर जो उडिसा के जो पूर्व मुख्यमंत्री है जो सीएम है बीजू पतनायक नमीन पतनायक उन्होंने भी इसमें सक्ट एक्शन लेनी की बात कही है और जिस तरह से घटना हुई है इससे अब तमाम सवाल खड़े होगा लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी बात तो है ना कि इस तरह की घटना थाने के अंदर हो जाना और थाने के अंदर इस तरह से पुलिस कर्मियों के बैवार ये कहीं से भी इसको एक्सेप्ट ने किया जा सकता एक महिला जो अल्रेडी अपने मंगेतर के साथ थी आप सोचिए उसके साथ इस तरह से वो पहले उसके साथ पांच-छे बदमाशों ने बत्तमीजी करी सड़क पर उसके भी जाँच की जा रही है उसके बाद थाने आती है तो थाने में उसके साथ यौन उत्पिडन तक ही अगो इस महिला के साथ आप सोचिए मतलब किस कदर वहाँ पर क्या थानेदार बैठे हुए थी या हैवान बैठे होते ही समझ नहीं आ रहा क्योंकि अगर इस तरह की घटना होगी तो naturally इसके एक बहुत ही ये कहा जाएगा कि दूरगामी परिणाम इसके होंगे इसको लेकर जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि जो CM है उनका नाम है मोहन माजी उन्होंने भी और कर दिये जूडिशल प्रॉप के इस पूरी कस्टोडियल जो एब्यूस केस है इसके बार में थोड़ा मैं आपको और जानकारी दे रहेता हूँ दोस्तों कि जब ये पूरा वाक्या हुआ था पुलिस वालों को तो सस्पेंड इसमें करी दिया गया है जो पुलिस वाले थे इसके अलावा अब इसको लेकर राजनीती गर्मा गई है तमाम बयान बाजी भी हो रही है और अब ऐसा कहा जा रहा है कि इसमें आने वाले वक्त में एक S.I.T. भी इसमें बनाई जाएगी जिसकी पूरी इन्वेस्टिकेशन इसमें होगी लेकिन जिस तरह से ये मैंने पहले भी आपको बताए घटना हुई उससे कई सारे सवाल खड़े होगे खासकर उडिसा में खासकर महिलाओं के सुरक्षा को लेकर आप सोचिए अब ये भी आरोप लगाई जा रहे हैं मैं कही पढ़ रहा था कही जगाओ उपर कि महिला इंटॉक्सिकेटिड थी और उसने भी पुलिस वालों से बतसलूकी की लेकिन ये कौन सा कानून कहता है कि अगर महिला फॉर एक्जेम्पल अगर मान लीजे इमोशनली शाइटर्ड है उसके साथ अल्रडी गलत हुआ उसके पती के साथ गलत हुआ जो कि अपने आपको बता रहे हैं कि वो आर्मी में हैं उसके बाद तो पुलिस को थोड़ा सेंसिटिव बिहेव करना चाहिए था वहां पर उनकी बात ढंक से सुनती उनकी बात सुनने के बाद मुकदमा दर्ज करती लेकिन उल्टे पुलिस कर्मी पुलिस कर्मियों को किसने राइट दिया कि वो इस तरह से बदसलूकी करे ठीक है ये मैं मान सकता हूँ कि ऐसा भी संभव है अला कि अब इसकी जाँ चल रही है कि शायद कुछ महिला की तरफ से भी कई बार गुस्से में कुछ बोल दिया गया लेकिन ऐसे में पुलिस कर्मी को इसकी ट्रेनिंग दी जाती है बकायदा कि अगर कोई इस तरह से एग्रेसिव कंप्लेनिट भी आ रहा है तो भी उसकी बात आप विनर्मरता से सुने कि वो अलरड़ी उसके साथ क्राइम हो चुका है वो अलरड़ी परिशान है रात के एक बज़े उसके साथ अगर घटना हो रही है और वो आकर ये सब कुछ बता रही है कि मैं लॉयर हूँ आप ये बताएगी कोई महिला अगर इस स्थिती में आ जाए कि वो इस तरह की बाते करने लग जाए कि मैं लॉयर हूँ तो नैचरल सी बात है कि पोलिस उसको अच्छे से एंटेटेन नहीं कर रही है अगर पोलिस उसको अच्छे से एंटेटेन करती तो शायद ये परिस्तिती पैदा नहीं होती लेकिन ऐसा नहीं हुआ उसको बताना पड़ा कि मैं लॉयर हूँ ये बताना पड़ा कि आप आर्मी मैन को कैसे जेल के अंदर जो है वो डाल सकते तो कई महला पुलिस करमी भी इसमें सस्पेंड हो तो ये जब ये पुलिस का काम ये नहीं है जो इसमें दिखाया गया मैं मान सकता हूँ कि पेड़ित में हो सकता है कि बत्तमीजी भी की हो वो बहुत जाद गुस्से में रही हो बत्तमीजी इन दिसंस की गुस्से में कुछ भूल गई हो लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप उसके साथ इस तरह से इल ट्रीटमेंट करेंगे आप उसकी घुस्टे को ठंडा कर सकते थे उसकी कांसिलिंग कर सकते थे उस समय सिचुवेशन यह थी कि उसको कम से कम एक जगा बेठा देते उसकी बात सुन लेते उसकी जो कंप्लेइन को सेटिस्फाई करने का पुलिस का परमधर में वो कर देते लेकिन ऐसा कुछ हुआ ही नहीं तभी तो इतनी जादा इग्रेसिव होने के बाद यह स्थिती पैदा हो गई कि फिर पुलिस कर्में को भी बुरा लग रहा है और नैचुरल सी वात है जब कोई बहुत जादे अग्रेसिव होगा तो बुरा तो लगेगा लेकिन अब बुर बहुत सारी तरीके इस मामले में हो सकते थे लेकिन ऐसा हुआ नहीं हो रहा है तो नैचुरल सी सबाल तो उठेंगी और इसी वज़े से इस मुद्धे पर भी बहुत साथा राजनीती भी गर्माई और इस तरह के सवाल उठे कि पुलिस ने इतना मिस्भेव किया यह मिस्भ उसके साथ तो गलत हुआ था उसके मंगेतर के साथ गलत हुआ था कुछ बदमाशों ने उसको घेर लिया तए यह उसकी गलती थी उसके बाद लियुद्ध थाने पहुँच्टी और पुलिस वालों को यह बताना पड़ा उसको कि आपकी ड्यूटी क्या है इसका मतलब कही पुलिस कर्मियों की शुरुबात में नेगलिजेंस रही या उनको ऐसा लगा कि ठीक है वही एक और कंप्लेनेंट आ गई तो हम इसको देखते हैं मामले को इस तरह से एक कैजवल अप्रोच नहीं होनी चाहिए उसको सिंसियरली सुनना चाहिए था उसकी बात को सुनते उसका पर्टिक्लर ठाने की बात करूँ तो ये पुलिस कर्मियों का काम है कि वो इस तरह से इल्ट्रीट करेंगे इस खबर पर दोस्तों हमारी निगाव नी रहेगी क्योंकि ये पुलिस के खिलाफ है और पुलिस ने जिस तरह से टॉर्चर किया है महिला को इस से तमाम सवाल इस मामले में क्या आने वाले वक्त में आरूपियों को गिरफ्तार किया जाएगा पुलिस कर्मियों को सस्पेंशन से क्या होगा आरूपियों को गिरफ्तार किया जाना चाहिए जिसने योगन उत्पुडन किया उसके खिलाफ मुकदमा दर्च करके आगे कारवाई होनी ची यह वीडियो आपको कैसे लिंगे दोस्तों के रूपता है रिगा, थैंक्यू